तो भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हो। यहाँ सबसे पहला प्रश्न ये है कि कमर्शियल प्रॉपर्टी होगी या नहीं होगी। अभी वैसी क्षमता सक्षमता नहीं है, लेकिन इस तरीके के आपके सपने हैं तो वो पूरे होंगे या नहीं। सबसे पहले आपके हथेली में इस बात को साफ रूप से आपको बता दिया जाए कि आपके shani grah की स्थिति बिल्कुल ठीक है। नीलम तब धारण किया जाता है जब shani grah की स्थिति में कहीं ना कहीं उतार चढ़ाव देखने को मिले या shani grah की कृपा हमें नहीं पड़ पाए। shani grah की ऊर्जाओं को खींचने के लिए जीवन में संघर्ष के बाद बहुत लाभ पाने के लिए नीलम धारण किया जाता है। आपको इसका सजेशन दिया गया है, अच्छी बात है, आप धारण इसको कर सकते हैं, लेकिन इसके विषय में जो लोगों को डर होता है तो उसके पीछे कारण ये होता है कि shani grah कुछ भी चीज़ बिना सरलता के नहीं देते, देते हैं तो उसकी कोई लिमिट नहीं रह पाती, इसीलिए पहले संघर्ष बहुत कराते हैं। आप चाहें तो नीलम धारण बिल्कुल करिए। नीलम धारण करने के पहले कुछ और सबऑर्डिनेट रूप से चेक कर सकते हैं, जैसे नीला कलर shani grah को प्रस्तुत होता है। जब जब आप नीली शर्ट टी शर्ट पहने या कपड़ा कोई भी पहने, तब आप अपने आप को ऑब्जर्व करिए कि आपके जीवन में उस समय क्या हो रहा है, आपके कारोबार में, आपके मानसिकता में। पहले तो संघर्ष आएगा, उसके बाद लाभ मिल जाएगा अंततः। अगर ये चीज़ साफ रूप से दिख रही है कि लाभ हो रहा है तो आप बिल्कुल नीलम धारण कर सकते हैं। लेकिन यहाँ जो मेन बात ये थी वो ये कि shani grah की स्थिति जब हथेली में अच्छी होती है तो मन चाहा परिणाम अंततः व्यक्ति को मिलता ही है। यही रीज़न है कि आपकी भाग्य रेखा एक जो चंद्र से आ रही है वो रुक रही है और उसके बाद में शनि के लिए एक भाग्य रेखा जागृत हो रही है। और यहाँ अगर इस उम्र की हम चर्चा करें तो ये उम्र 47 एंड 48 के बीच का है। तो इसी पीरियड से आपके जीवन में भाग्योदय होने जा रहा है। तो आप कमर्शियल प्रॉपर्टी 5 करोड़ की हो या 10 करोड़ की हो, आपकी जिस भी विषय को लेकर के इच्छा, मनोकामना, चेष्टाएं हैं वो सब कुछ पूरी हो जाएगी। ये इतनी प्रबल भाग्य रेखा है। एक बात ये ध्यान रखें कि जब एक भाग्य रेखा रुकती है और दूसरी जागृत होती है तो काम या कारोबार या रहन सहन में परिवर्तन आता ही है। तो आपके जीवन में मेहनत या कह सकते हैं व्यस्तता कार्य को लेकर के बढ़ेगा, लेकिन अंततः धन, संपन्नता, सुख, शांति या मनचाहा परिणाम, ये सब कुछ भी आपको मिल सकेगा। इसके पीछे कारण ये है कि यहाँ की भाग्य रेखा सीधे shani grah पर आकर के रुकी है और इसी में से एक शाखा निकल के गुरु की तरफ गई है, जो व्यक्ति को बहुत ज़्यादा विद्यमान, ज्ञानवान, धनवान, घर परिवार से सक्षम और समाज में अच्छा रुतबा व सम्मान दे देने वाला होता है। तो ये एकाएक आपके जीवन में होने जाएगा। किसी भी माध्यम के द्वारा ये लाभ आपको मिलेगा। अपॉर्चुनिटीज़ ऑटोमेटिकली नेक्स्ट ईयर आपके पास बहुत अच्छी अच्छी आने लगेगी अपने काम को विस्तार करने के लिए या थोड़ा बहुत बदलने के लिए। उन सबसे हिचकिचाइएगा नहीं, पीछे मत हटिएगा, रिस्क लेने से खासकर पीछे मत हटिएगा, क्योंकि आपके सूर्य के क्षेत्र के ऊपर में यहाँ पर हम देख सक रहे हैं कि फिश सिंबल का साइन डेवलप होना शुरू हो रहा है। ये साइन बहुत अधूरा है, अभी पैंतालीस चालीस प्रतिशत के ही आसपास है। लेकिन अगर आपने अच्छी नीयत के साथ लगातार कर्म और रूल्स रेगुलेशन डिसिप्लिन, जो शनि और सूर्य ग्रह का मेन की एलिमेंट है, इसको अगर आप मेंटेन करते हैं, संघर्ष से पीछे नहीं हटते हैं और सूर्य मेन कारक है रिस्क लेने के, तो ये फिश सिंबल निश्चित रूप से बनेगा कुछ इस तरह से एंड में, और फिर ये आपको कुलपति या कुलदीपक बनाएगा कि आप इतने सक्षम हो जाएं अपने जीवन में जीते जी कि आप अपने बच्चों के क्या, अपने आने वाले जो पीढ़ी है उनके लिए भी बहुत सारे साधन संसाधन सुविधाएं छोड़ जाएं। जब फिश सिंबल बनता है तो देश विदेश से बहुत लाभ मिलता है, यात्राओं को सौभाग्य तो बहुत अच्छा हो जाता है, काम बहुत ज़्यादा फैलता है, बढ़ता है, इसीलिए बहुत सारे लोगों को अपने अंडर में भी रखना पड़ता है। तो ये चीज़ आपके जीवन में होगा निश्चित रूप से, क्योंकि मरकरी लाइन यहाँ पर डेवलप बहुत अच्छी हो रही है और उसके बाद अगर फिश सिंबल यहाँ बन गया तो साम्राज्य योग का निर्माण करता है, जो व्यक्ति को किंग और रॉयल्टी लाइफ में दे देने वाला होता है। इस साम्राज्य योग में दूसरों को एम्प्लॉयमेंट दे सकने में परमात्मा सक्षम बना देते हैं। और यहाँ मनी ट्रायंगल का कॉम्बिनेशन 80% कंप्लीट है। थोड़ी और रेखा अगर ये मरकरी मजबूत हो गई तो पैसा अच्छा आना, रुकना, पैसों का सदुपयोग होना और पैसा बढ़ना, क्योंकि यह होता है धन भंडार, और धन भंडार में अगर त्रिकोण का चिन्ह आ जाए तो किसी भी काम में हाथ डालेंगे वहाँ से पैसा अथवा सफलता मिलता ही है। प्रॉपर्टी के मैटर में सफलता आपको निश्चित रूप से मिलेगी, क्योंकि मंगल के क्षेत्र पर एक रेक्टेंगल का साइन भी डेवलप हो रहा है व्यापार के रेखा के बदौलत। इसीलिए आप अपने काम में विस्तार करिए, व्यापार को बढ़ाइए, व्यापार और दूसरे अथवा बढ़ाने के विषय में सोचिए। तो ये कॉम्बिनेशन जो सेटिस्फाइड हो रहा है यानी पूरा हो रहा है अप्रोक्सीमेटली 51 एंड 52 के एज में, तो हो सकता है कि आने वाले 2 से 3 साल के अंदर में ही इसके पूरे असर आपको मिल जाए, क्योंकि मंगल के क्षेत्र में जब भी रेक्टेंगल ट्रायंगल इस क्षेत्र में खासकर जब भी बनता है तो मल्टीपल प्रॉपर्टीज़ ऑन करते हुए ऐसे जातक देखने को मिलते हैं। बचपन आपका संघर्ष में रहा, उसके पीछे मुख्य कारण है गुरु पर बिल्कुल बीचों बीच तिल होना। गुरु पर्वत हमको हमारे घर परिवार के बारे में दर्शाते हैं, ज्ञान, इसके अलावा पढ़ाई लिखाई, धर्म कर्म, लेकिन सर्वप्रथम हमारे परिवार के बारे में। और यहाँ पर जब तिल होता है तो ये एक तरीके का कर्ज यानी कर्ज को दर्शाता है। इस कर्ज में आपको जो माता पिता का सुख था वो कहीं ना कहीं नहीं मिल पाया, और इसी कारण से जब माता पिता का साया नहीं होता या सुख नहीं होता है तो बचपन में, में बहुत भयानक संघर्ष देखने को मिलता है। जो लाड प्यार, प्रेम दुलार प्यार मिलना चाहिए था वो नहीं मिल पाया। तो उन सारी चीज़ों ने आपको कहीं ना कहीं मजबूत और थोड़ा सा कठोर भी बनाया है। आपको जो चीज़ झेलना पड़ा, देखना पड़ा, ये आप कभी नहीं चाहेंगे किसी और के साथ, इसलिए आप अपने बच्चों को बहुत ज़्यादा सुख देंगे और बच्चों के जो भी इच्छा अरमान रहेगा वो निश्चित रूप से पूर्ण होने वाला रहेगा। लेकिन यहाँ पर जब तिल होता है तो गुरु ग्रह बच्चों को भी दर्शाते हैं, तो जब तक आप गुरु के उपाय ना करें तब तक बच्चे शुभ फलकारी नहीं हो पाते हैं आपके लिए। मतलब वो अपने करियर में डेवलप कर जाएंगे, उनकी इच्छाएं निश्चित पूरी हो जाएगी, लेकिन आप एक्सपेक्टेड रखें कि कुछ लाभ मिलेगा तो वो जब तक ये तेल का प्रभाव रहता है तब तक देखने को कम मिलता है। इसके लिए बिल्कुल भी नकारात्मक होने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको गुरु ग्रह का उपाय करने की ज़रूरत है, जो आपको सजेस्ट भी किया जाएगा। तो आपका ये जो भाग्य रेखा भी हम देख रहे हैं कि ये सीधे शनि से होते हुए गुरु की तरफ झुका है, तो बच्चों में आध्यात्मिकता, धार्मिकता, दयालुता बढ़ेगी और उन आपके सत्कर्म उनको लगेंगे और फिर वही आपको रिटर्न होकर के आएगा। इसीलिए आपको जो इसका रेमेडी भी दिया जाएगा वो धर्म कर्म के अतिरिक्त ही दिया जाएगा। यहाँ पर आपके जीवन रेखा के ऊपर भी बात कर लें तो आपके जीवन रेखा में हम देखेंगे कि एक तरीके से जीवन रेखा और मस्तिष्क रेखा पूरी की पूरी एक साथ जुट होकर के चली है और मस्तिष्क रेखा के ऊपर यहाँ पर बहुत ही छोटे लेवल से आइलैंड का साइन भी है, यानी बहुत पतले स्तर का है। इस तरीके का जब द्वीप बनता है तो वो समय मानसिक पीड़ा में बीतता है और ये समय आपके जीवन में 22 से लेकर के लगातार 27-28 तक था। तो यानी जीवन रेखा और मस्तिष्क रेखा दोनों साथ में चली है कम से कम 21 की उम्र तक। तो यहाँ तक तो आप इंडिपेंडेंट ही नहीं हो पाए, अपने अकॉर्डिंग डिसीजन ही नहीं ले रहे थे, दूसरों के अनुसार ही चलना पड़ रहा था आपको, किसी तरह की स्वतंत्रता नहीं थी। उसके बाद से स्वतंत्रता आने लगी, धीरे धीरे काम संभाला, लेकिन मानसिक तनाव भी बहुत रहा, उसको झेला और फिर उसके बाद में आपकी मस्तिष्क रेखा की स्थिति करेक्ट 29 के एज से थोड़ी बेटर होना शुरू हुई और अभी तो और बेटर हो रही है। लाइफ लाइन के ऊपर भी यही कॉम्बिनेशन है कि यहाँ पर आपने इतनी सारी पीड़ाएं देख ली। देखिए, जो व्यक्ति बचपन में ही इतना कुछ देख ले कि कुछ देखना बचे ही ना, तो ऐसा व्यक्ति फिर दूसरों पर निर्भर होकर नहीं, अपने बदौलत अपने भाग्य जागृत करते हैं। यही रीज़न है कि आपका ये जो बचपन का संघर्ष रहा या आपके बुढ़ापे में आकर के, वृद्ध अवस्था में आकर के अत्यंत शुभ फल दे रहा है। शनि पर बायफोर का साइन होना कोई आम बात नहीं होती है। एक से अधिक माध्यम से पैसा तो आता ही है, लेकिन साधन, संसाधन, सुविधाएं, आनंद, संतुष्टि, शांति, ये जितनी चीज़ों की कमी रही अभी तक या भागा दौड़ी अभी भी जिस चीज़ के लिए, वो इमीडिएटली आपको मिल पाएगा। तो इसके लिए ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना है। तो वही बात है यहाँ पर कि लाइफ लाइन के ऊपर में आप देखिए कि यहाँ पर आपकी जो प्रोग्रेस लाइन निकलना शुरू हुई, करेक्ट एक निकली 18, यानी 18 की उम्र के आसपास में आपके अंदर महत्वाकांक्षाएं बहुत बड़ी और आपने खुद के दम से काम करने की नीयत रखना शुरू की और किसी भी तरह का मेहनत संघर्ष करने के लिए फिर तत्पर हो गए। उसके बाद तो फिर लगातार आपकी प्रोग्रेस लाइन निकलती ही चली जा रही है, जिसे हम कहते हैं self made luck line. Self made luck line यानी अपना भाग्य खुद लिखना। ये जब जब निकलता है उस उस एज में बहुत फ़ायदा दिला देता है। जैसे 18 की उम्र में कहीं ना कहीं जीवन में सुधार आया, फिर 21 की उम्र में आया, फिर 24 में, फिर उसके बाद 28 29 जो यहाँ पर हम मस्तिष्क रेखा पे बता रहे हैं, इस उम्र में भी जो भी आपने एक्शन, इनिशिएटिव जिस भी तरह से लिया उसमें आपको सफलता मिल गई। फिर एक वापस दिख रहा है तकरीबन अड़तीस, चौवालीस और अब वापस आने वाले समय में तकरीबन 48 के एज में एक और निकला हुआ है। ये 48 वाला बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है क्योंकि ये सीधे के सीधे राहु रेखा पर यानी राहु के क्षेत्र पर आकर के रुक रहा है और राहु के क्षेत्र पर चाहे भाग्य रेखा रुके या जागृत हो, क्योंकि यहाँ से जागृत भी हो रही है भाग्य रेखा राहु की ये वाली। तो ये राहु की सबसे बड़ी बात ये होती है कि ये दिन दुगनी रात चौगुनी व्यक्ति को उन्नति देते हैं। ऐसे जातक वो होते हैं जो रातों रात सच में ही बहुत बड़े काम कर जाएं। जैसे आप देखेंगे आज के टाइम में कि रातों रात कोई फेमस हो गया, रातों रात किसी का काम बन गया, कहीं और कभी इन्वेस्टमेंट किया हो रातों रात उसके दाम बढ़ गए। ये सब इम्पैक्ट राहु का है कि वो सडनली इतना ज़्यादा दे देते हैं कि फिर उसके बाद शायद कुछ ज़रूरत पड़े ही ना। तो ये चीज़ करेक्ट आपके लाइफ में 48 के एज में होने वाला है, क्योंकि इसके बाद में आप देखिए आपके जीवन रेखा पे कोई भी प्रोग्रेस लाइन नहीं और जीवन रेखा एकदम स्मूथली चल रहा है। इवन ऑन कोई स्ट्रेस लाइन आकर के टच भी नहीं कर रहा है। शुक्र से भी ये रेखाएं आती हैं तो घर परिवार को लेकर के चिंताएं देती है, लेकिन ये रेखाएं भी जीवन रेखा के आसपास आते पूरी धुंधली हो रही है, यानी वो चिंताएं भी इतनी बड़ी नहीं रहेगी कि वो जीवन को प्रभावित करे। और जीवन रेखा से अब जो है छोटी छोटी रेखाएं बाहर की तरफ निकल रही हैं जो यात्राओं को सौभाग्य बढ़ाती है। और जीवन रेखा के अंत में जब बायफोर्क का साइन हो तो उस कंडीशन में मल्टीपल लाइफ में ट्रैवलिंग्स होती है। और अगर फॉरेन ट्रैवलिंग चाहिए तो ये रेखा और थोड़ी आपकी समय के साथ साथ दो साल तीन साल में बढ़ेगी। और जैसे ये चंद्र के क्षेत्र पर थोड़ा और झुक जाती है तो जन्म स्थान से दूर सेटलमेंट भी हो सकता है और मल्टीपल फॉरेन ट्रैवलिंग या वर्ल्ड टूर की जो चेष्टा है, एक तो इस कारण से और दूसरा फिश सिंबल बनने से आपकी निश्चित रूप से हो जाएगी। इसके बाद में आप शेयर मार्केट में अगर जाना चाहते हैं तो यहाँ पर हम सबसे पहले मरकरी फिंगर की बात करें तो मरकरी फिंगर आपकी शॉर्ट है। मरकरी फिंगर शॉर्ट होना अच्छा नहीं माना गया है शेयर मार्केट के लिए, क्योंकि शेयर मार्केट के लिए चाहिए पेशेंस, डीप एनालिसिस, ऑब्जर्वेशन और एक्यूरेट डिसीजन मेकिंग या टेकिंग स्किल्स। जब लिटिल फिंगर शॉर्ट होती है तो समय पर अपनी बात नहीं रख पाते हैं, समय पर सटीक निर्णय नहीं ले पाते हैं। बचपन में बहुत ज़्यादा स्टेज फियर देखने को मिलता है, जिसके कारण मन के अंदर बात दबाने की थोड़ी आदत भी पड़ती है। स्ट्रेंजर या अपोजिट जेंडर से बातचीत करते समय हिचकिचाहट, घबराहट होना। और एक वो जो मेजर प्रॉब्लम है वो ये है मिसकम्युनिकेशन, मिसअंडरस्टैंडिंग एंड मिसमैनेजमेंट। अगर आप मल्टीपल टास्क एक समय पर करेंगे, आपके देखिए अधिकतर काम रुक जाएंगे, कोई भी काम पूरा होना मुश्किल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मैनेजमेंट यहाँ पर वीक है। वही मनी मैनेजमेंट की बात करें तो मरकरी ही रिप्रेजेंट करता है, लेकिन अब तो मनी ट्रायंगल का कॉम्बिनेशन आ रहा है तो पैसा ही इतना रहेगा कि मैनेज करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी आने वाले मात्र तीन से पाँच साल के अतिरिक्त में।
फिलहाल के कंडीशन में शेयर मार्केट का सजेशन आपको प्रोमिनेंटली नहीं दिया जाएगा, क्योंकि लिटिल फिंगर पर एक तरीके से कोई भी बहुत मेजर पॉजिटिव साइन नहीं है। ये बात ज़रूर है कि मरकरी लाइन डेवलप हो रही है, मरकरी लाइन मल्टीपल्स आ रही है, जो आपको मल्टीपल थिंकिंग, मल्टीपल इंटरेस्ट और इन सब विषयों में बहुत ज़्यादा मन लगवाएगी। लेकिन आप इस बात का ध्यान रखें कि आपको ये कमी है, इस कमी को पहले ठीक करना है। जैसे अपने ऑब्जर्वेशन को, एनालिसिस को, नॉलेज को, स्किल्स को, इस विषय को यानी शेयर मार्केट, इन सब विषयों को लेकर के बढ़ाइए, फिर उसके बाद छोटे लेवल से शुरू करिए। तो यहाँ पर जो राहु का हमने भाग्य रेखा देखा, तब तक ये भी बहुत प्रोमिनेंटली एक्टिव होगा। तो सडनली इस क्षेत्र में आपको अनएक्सपेक्टेड गेन्स मिल सकता है, बट प्रेजेंट कंडीशन में आपको प्रोमिनेंटली इंटर नहीं करना चाहिए। प्रेजेंट कंडीशन में आपको आपके नॉलेज, स्किल्स, इन सारी चीज़ों को डेवलप करना चाहिए। इसके बाद में थर्ड एंड फर्स्ट फिंगर के लिए फर्स्ट फिंगर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग जा रही है। ये क्या करती है, व्यक्ति को रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकर बना देती है। तो जीवन में किसी तरह की जिम्मेदारी लेने से पीछे फिर नहीं हटते। जैसे बच्चों ने अपनी इच्छाएं जताई, आपकी क्षमता सक्षमता ना हो तब भी आप उनकी इच्छाओं को पूरा करेंगे, परमात्मा ऐसा बल आपको दे रहे हैं। वैसे ही आपके ऊपर किसी भी तरह की जिम्मेदारी आई है या आ रही है या आएगी, आप पूरा कर देंगे। ये गुरु की उंगली की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है कि ऐसे जातकों में सेल्फ रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा आ जाता है या सेल्फ ईगो ज़्यादा आ जाता है और उसको सेटिस्फाइड करने के लिए किसी भी लेवल पर जाने को रेडी रहते हैं। तो एक बार अगर आपने ठान लिया कि ये जगह पसंद आ रही है, ये चीज़ चाहिए, ये काम करना ही, इसमें मन लग रहा है, ये चीज़ होना चाहिए, ये इच्छा है, ये अरमान है, ये होना चाहिए, तो आप ही उसके लीडर हैं, आप ही उसके बॉस हैं और आप ही एट the end सब कुछ करेंगे। आपके हाथ में एक पॉजिटिव लाइन और है, वो है गार्डियन एंजल लाइन। इस गार्डियन एंजल लाइन में आप एक बात खास देखेंगे कि जैसी ये वाली प्रोग्रेस लाइन निकल रही है, ये रेखा फिर इसी पोर्शन में करेक्ट आकर के धुंधली पड़ना शुरू हो रही है। इसका तात्पर्य अच्छा ही माना गया है क्योंकि ये शुक्र पे ख़त्म हो रही है पहली बात, जिसका तात्पर्य यह है कि घर परिवार बहुत समृद्ध हो जाता है और घर परिवार में किसी से सहयोग लेने की या किसी को सहयोग देने की ज़रूरत नहीं होती, इतना सक्षमता आ जाता है। लेकिन सर्वप्रथम इसमें महत्वपूर्ण बात यह होती है कि अब आपको वास्तविकता में किसी की ज़रूरत नहीं है, ये वैसी परिस्थिति आ जाती है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो इस रेखा का एंड 55-56 में हो रहा है, लेकिन इसका प्रभाव तो इसी प्रोग्रेस लाइन से पड़ गया। तो यानी इसका पॉजिटिव तात्पर्य होता है कि 48 के एज के बाद में आपको दूसरों की ज़रूरत नहीं, बल्कि दूसरों की ज़रूरतें आप बहुत सरलता से पूर्ण करते हुए देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर फिंगर के ऊपर आपकी सीधी खड़ी रेखा मौजूद है जो मित्रतापूर्वक स्वभाव देती है। थोड़े बहुत यहाँ पर जैसे शनि की उंगली टिल्टेड है तो क्रिएटिव वे में काम करने यानी अलग तरीके से काम करने की आदत देता है। शनि उंगली पे या shani parvat पे जब तिल हो तो पिता, दादा, परदादा इन सब का सुख मिलने में थोड़ी कमी देखने को मिलती है या समाज में सम्मान मिलने में देरी होती है। बाकी हर जगह सीधी खड़ी रेखा है तो संबंध अच्छे बना के चलेंगे और अंततः सारे संबंध काम भी आने लगेंगे। फिंगर के नोट्स जो हैं वो डेवलप कुल मिलाकर के ठीक जा रहे हैं तो स्पष्टवादिता किस्म का व्यक्तित्व होता है। अब अगर यहाँ भी तिल है आपके तो पैसों के लेन देन को लेकर के थोड़ा खबरदार रहने की ज़रूरत पड़ती है। मेनली पार्टनरशिप में काम करने से बचना इस कंडीशन में चाहिए, वरना नुकसान होने की संभावना बढ़ जाती है, क्योंकि ये तिल जो है कर्सेस को रिप्रेजेंट करते हैं तो पार्टनर भी आएंगे तो कर्ज लेके जाएंगे, मतलब अपना कर्ज, तो थोड़ा सावधान इधर रहना पड़ता है। डॉक्यूमेंटेशन फाइलिंग मेंटेन अच्छे से करना चाहिए, बिना समझे सिग्नेचर कहीं नहीं करना चाहिए या आ, किसी से कम एक तरीके से कमिटमेंट नहीं करना चाहिए। इन सारी चीज़ों से थोड़ा परहेज रखें। फेलेंजेस एंड इंटरनल मार्क्स की स्थिति ठीक जा रही है तो स्टेमिना, एनर्जी या रोग प्रतिरोधक क्षमता ये बिल्कुल ठीक देगा आपको। थंब का जो साइज है शॉर्ट है, पीछे को बैंड है, तो फ्लेक्सिबिलिटी नेचर में आ जाती है, समय परिस्थिति के अनुसार ढलते हैं। और short thumb immediate action, immediate decision, आवेश उतावलेपन में काम करने की आदत देता है। ये थोड़ा नेगेटिव पॉइंट है, बट पॉजिटिव पॉइंट इसमें यह है कि रात गई बात गई, बहुत जल्दी मूव ऑन या लेट गो कर पाने में सक्षम होते हैं। और देखिए आपके यव का साइन भी यहाँ पर बहुत प्रोमिनेंट बन रहा है। ये sign intuition, sixth sense, materialism, spirituality, ये सब कुछ देता है। कंडीशन इतनी है कि आपको हमेशा दान धर्म करना चाहिए, हमेशा पूजा पाठ में या धर्म कर्म में लिप्त रहना चाहिए, क्योंकि यव का साइन तभी अच्छे रिजल्ट देना शुरू करता है। इसमें सबसे पहली पॉइंट है इंट्यूशन, पूर्वानुमान, आभास होने लगना, चाहे सपनों के माध्यम से या परिस्थितियों के माध्यम से पहले ही पता लगने लगती चीज़ें। इसके बाद मटेरियलिज्म, स्पिरिचुअलिटी, ये सब कुछ आता ही है, लेकिन ये कॉम्बिनेशन नॉर्मल लाइफ नहीं देता, बहुत अच्छी लाइफ देते हैं। और सीधी खड़ी रेखा सेकंड फेलेंज पे तर्क वितर्क करने की क्षमता को बढ़ाता है। पाम का स्ट्रक्चर आपका स्क्वेरिश में कन्वर्ट हो रहा है, जो एक हार्ड वर्किंग नेचर की निशानी है, तो किसी तरह के पराक्रम, मेहनत जैसी चीज़ों से पीछे नहीं हटेंगे। और यहाँ पर एक धनुष के रूप में आपको आकृति दिखेगा। ये कॉम्बिनेशन अच्छा माना गया है तब जब अपॉर्चुनिटीज़ को इमीडिएटली ग्रैब किया जाए। अब जैसे फिंगर आपकी शॉर्ट है तो वो वैसे भी आपको फोर्स करेगी कि आप तुरंत एक्शन लीजिए, पहले एक्शन ले लीजिए, देन आफ्टर थिंकिंग करिए या शॉर्टकट अपनाइए। धनुष की आकृति कहेगी कि फोकस होकर के एक ही काम लगातार करिए, तो ये शॉर्ट फिंगर उतने अच्छे रिजल्ट्स नहीं देगी जितना ये धनुष आकृति देगी। इसीलिए आपको फोकस, डेडिकेशन के साथ और लॉन्ग टर्म विजन रख के एक ही काम पे फोकस करते रहना है, आपको रिजल्ट्स कब आ जाएगा नहीं पता चलेगा। गुरु ग्रह या गुरु पर्वत हथेली में जब कम क्षेत्र लेते हैं तो घर परिवार का संपूर्ण सुख मिलने में कमी देखने को मिलती है, और ऊपर से तिल भी है, तो इस कंडीशन में आपको जुपिटर रेमेडी इसलिए ही करना चाहिए ताकि आने वाले समय में बच्चों से लाभ मिले, बच्चों का भविष्य बहुत अच्छा हो सके, समाज में सम्मान, रुतबा, सुख सुविधा, संसाधन, रिसोर्सेज, ये सब जो मेन चीज़ें हैं ये सब लाइफ में बढ़ सके। और ये जो है तिल का कॉम्बिनेशन, ये लीवर से रिलेटेड, फैट से रिलेटेड प्रॉब्लम दे सकता है और शुगर की भी प्रॉब्लम आ सकती है, तो उस प्रॉब्लम से भी आप बच सकें। इसके बाद में यहाँ पर अगर स्क्वायर का साइन बन गया तो ये मल्टीपल प्रॉपर्टी का कॉम्बिनेशन होता है, बहुत सारी प्रॉस्पेरिटी प्रॉपर्टी ऑन कर पाने में सक्षम होते हैं। शनि के क्षेत्र की बात की हमने, ये विकसित अच्छा है, मेहनत कर्म में कमी नहीं है। आपकी भाग्य रेखा पहले चंद्र से जागृत हुई तो बाहरी दुनिया लोगों का भरपूर सहयोग आया और जन्म स्थान से दूर ये रेखा लाभ भी बहुत देती है, अर्थात शादी के तत्पश्चात भी, क्योंकि पार्टनर भी आ रहे हैं तो बाहर से आ रहे हैं तो अपना लक लेकर के आते हैं, तो उनके द्वारा भी आपके अर्निंग में, लक में, कंफर्ट्स में बढ़ोतरी हुई है। और ये भाग्य रेखा आपकी जो जागृत हुई थी वो समय था जीवन में उनतीस और तीस का। अब ये रेखा ऐसा नहीं है कि पूरी बंद ही हो रही है, ख़त्म ही हो रही है। ये रेखा स्मूथली आकर के यहाँ पर हल्का सा ब्रेक ली है, इधर पे आप देखेंगे बारीकी से माइनर माइन्यूट लेवल पे ब्रेक ली है और इसकी छोटी सी शाखा निकल के आगे बढ़ी है। तो ये मल्टीपल सोर्स ऑफ अर्निंग का कॉम्बिनेशन देता है कि अभी आप जिस काम में हैं वो काम आगे भी चलता रहेगा, लेकिन कोई दूसरे काम से बहुत ज़्यादा लाभ आपको 48 के एज में मिल जाएगा। और बायफोर का साइन इधर भी है, इधर भी आ रहा है, कुछ अनदर लाइंस भी हैं, तो ये मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज़ देती हैं। सूर्य के क्षेत्र पर एक से अधिक सूर्य रेखा एक से ज़्यादा कार्यों में लिप्त रखती है। सूर्य रेखा भी सब आधी अधूरी है, कमज़ोर है, इसलिए आधे अधूरे काम ही देखने को मिलते हैं, पूरा मनचाहा परिणाम नहीं आ पाता है। आपके साथ प्रॉब्लम यही है कि आप किसी भी काम में जब शुरुआत में इंगेज होते हैं तो इतनी हाई एनर्जी लगा देते हैं, जैसे कि इंटरेस्ट दिखाना, उतावलापन ज़्यादा होना, लगातार वही काम करना, फिर बाद में कुछ समय के बाद ऐसा मोमेंट आता है कि फिर वहाँ पर इंटरेस्ट कम हो जाता है, बोरियत हो जाती है या वो काम में मन नहीं लगता। वो सब कुछ सिग्निफिकेंट कर रहा है आपका सूर्य पर्वत, इसीलिए यह सक्षम है आपका सूर्य पर्वत बहुत सफल बनाने के लिए, लेकिन वो साइन अभी भी डेवलप नहीं हो पा रहा है पॉजिटिव। वो पॉजिटिव डेवलप कब होगा? जब आप रूल्स, रेगुलेशन, डिसिप्लिन, कंसिस्टेंसी, यानी लगातार एक ही काम में लिप्त रहेंगे। लॉन्ग टर्म विजन, विजन का कारक भी सूर्य है। तो यहाँ पर अब गुरु उपाय के साथ सूर्य के उपाय के अतिरिक्त सूर्य को लगातार, सूर्य देवता को लगातार एक ही समय पर अर्घ देना शुरू कर देवें। और अच्छे रिजल्ट चाहिए और जल्दी चाहिए तो उस कंडीशन में पानी में आप कुमकुम डाल सकते हैं और वो सूर्य देवता को अर्पित कर सकते हैं, तो वो आपको बल देंगे, आत्मबल, आत्मविश्वास, समर्पण का भाव, सफलता के योग निर्मित होना शुरू हो जाएंगे। बुध की स्थिति आपके हथेली में सामान्य है, एक से अधिक रेखा बहुत अच्छी मानी गई है कम्युनिकेशन के लिए, अट्रैक्टिव नेचर, पर्सनैलिटी के लिए, बिजनेस सेंस, बिजनेस लक के लिए ये कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा, आपके व्यापार में निश्चित रूप से बहुत तरक्की होने वाली है। आपके हथेली में ये जो रेखा है ये आपकी सीमेन लाइन हो जाती है अगर आपकी सपोर्टिव हार्ट लाइन डेवलप नहीं होती। सीमेन लाइन एक वैसी रेखा होती है जिसमें दिल दिमाग व्यक्ति का एक हो जाता है और किसी काम को लेकर के लगातार कर्म करते हैं, रिसर्च अच्छा कर पाते हैं।
अब जब सपोर्टिव हार्ट लाइन आज आ गई है तो भावनाओं का जो महत्वता है वो बढ़ जाता है और शनि के क्षेत्र पर हृदय रेखा रुकी हुई है तो ये सीक्रेटिव नेचर पर्सनैलिटी देती है। बहुत कम लोगों को आपके बारे में पूरा पता रहने वाला रहेगा। मनी माइंडेड ज़्यादा रहेंगे, करियर ओरिएंटेड ज़्यादा रहेंगे। बाय फोर का साइन विष्णु सिंबल होता है, स्टार्टिंग लाइफ हंड्रेड परसेंट बहुत टफ देता है, लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ता है या किसी काम को लेकर के टाइम ड्यूरेशन बढ़ता है वैसे वैसे ग्रोथ भी बहुत अच्छी होती है। तो विष्णु सिंबल में सबसे मेन बात यही है कि आपको ईमानदार रहने की ज़रूरत है, अपने काम में समर्पण रखने की ज़रूरत है, और शनि के ऊपर रुका हुआ है तो कर्मठ होने की बहुत ज़रूरत है। ये विष्णु सिंबल अंधा पैसा फिर दे सकने में सक्षम होते हैं, इतना शुभ चिन्ह ये माना गया है लेटर एज में, क्योंकि जो संघर्षों से निकल गए तो उनको फिर फल ही फल प्राप्त होना, ये उसका कॉम्बिनेशन है। हार्ट लाइन के ऊपर में थोड़ा सा बिखराव है यहाँ इस क्षेत्र में, तो बहुत सारे इमोशंस अपने अंदर दबा करके रखते हैं, लेकिन यहाँ पर करेक्ट 52 के एज के बाद से हार्ट लाइन की कंडीशन बेटर है, तो हेल्थ एंड इमोशनल ट्रबल जैसे इश्यूज बहुत ख़त्म हो जाएंगे वहाँ तक आते आते। माइंड लाइन की जैसे हमने बात की, वैसे ही हमने यहाँ भी देख सकते हैं कि छोटी छोटी प्रोग्रेस लाइन कुछ निकली, यही तकरीबन 29 से 31 के मिड में, फिर छोटे से आइलैंड के कॉम्बिनेशन आए 31, 33 एंड 36 के एज में। तो इस पीरियड में भी थोड़ा स्ट्रेस आया करियर को लेकर के, बट इसके बाद में माइंड लाइन की कंडीशन फार बेटर हो रही है। लॉन्ग माइंड लाइन यानी सीखने समझने की क्षमता अच्छी होना, मेमोरी शार्प होना, विवेकवान होना, ज्ञानवान होना, हर विषय को लेकर के पर्याप्त ज्ञान हो जाना। तो जितना ज़्यादा अपना मानसिक बल, बुद्धिमत्ता, ज्ञान, योग्यता बढ़ाएंगे उतना अच्छा जीवन हर विषय को लेकर के होता चला जाएगा। लाइफ लाइन के ऊपर में हम देख सक रहे हैं कि लाइफ लाइन का पूरा झुकाव शुक्र की तरफ जा रहा है, तो फैमिली को लेकर के बहुत सीरियस रहेंगे, फैमिली की सारी इच्छा मनोकामना पूर्ण करेंगे। आड़ी रेखाएं हैं लेकिन कम हैं, बहुत अच्छी बात है ये कि घरेलू चिंता परेशानी आगे चल के उतने नहीं रहेगा। Proper luxuries, materialism, royalty, good standard of living, शुक्र की जितनी क्वालिटीज़ हैं यानी तमाम तरह के भोग विलास के संसाधन साधन कि नॉर्मल लाइफ रही ही ना, वो चीज़ आपका शुक्र इंडिकेट प्रॉपरली कर रहा है। और आपके घर परिवार में बहुत ज़्यादा उन्नति, बरकत, तरक्की होगी गुरु उपाय के बाद में। शुक्र की स्थिति अंततः अच्छी है। और जब सहयोगी रेखा थोड़ा जीवन रेखा से दूर होने लगती है तो इस कंडीशन में हमेशा देखा गया है कि पहले तो लोग बहुत आते हैं, बहुत स्ट्रांगली जुड़ते हैं, धीरे धीरे उनसे संवाद, मिलना जुलना, बातचीतें, ये सब कम हो जाती है। तो लोग तो रहते हैं लेकिन वो कनेक्शन प्रॉपरली रह नहीं पाता है। तो आपके जीवन में ये चीज़ होता रहा है और आगे भी ये चीज़ होता रहेगा। इसलिए emotional attachment, emotional decision, emotional behaviour, sensitivity, इन सारी चीज़ों को नियंत्रित रखने की सख्त ज़रूरत है। आपकी लाइफ भी यहाँ पर अच्छी जा रही है। शुक्र से कनेक्शन होने के कारण आपकी लॉन्ग लाइफ यहाँ पर रिप्रेजेंट हो रही है, इसलिए हेल्थ और फैमिली और लाइफ को लेकर के ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है।
एक यहाँ पर राहु की रेखा प्रोमिनेंटली शो हो रही है, इसने आपको बहुत परेशान किया 34 से 36 के बीच में। बहुत मेजर लॉसेज या स्ट्रेस मेंटली रूप से इसने दिया है। आपने रिकवर तो कर लिया, बाद में सपोर्टिव लाइन भी एक्टिव थी, लेकिन इसने यादगार समय बना दिया आपको 34 से 36 के मिड में। चंद्र का क्षेत्र पर अभी कोई स्पेसिफिक लाइंस नहीं है। ये ज़रूर है कि इधर आड़ी रेखा है तो घर में मन कम लगता है, यात्राएं करने का ज़्यादा मन होता है, मन थोड़ा विचलित पाया जाता है। अभी यहाँ पर ना पॉजिटिव है ना नेगेटिव है, पॉजिटिव बन सकता है अगर इधर ट्रायंगल का साइन आ गया। ऐसे जातक बहुत ज़्यादा नेम फेम पाते हैं और बहुत सारे जगहों पर अपना खुद का घर बिल्ड कर पाते हैं। समाज से, लोगों से बहुत लाभ, प्रेम, सम्मान मिलता है और अपनी खुद की किसी भी तरह की कला के द्वारा भी बहुत सम्मान, प्रेम और नाम ख्याति प्राप्त होता है। यहाँ पर इस साइन को बढ़ाने के लिए अपने क्रिएटिविटी आर्ट पर फोकस करिए, अपने मन को शांत स्थिर रखने की कोशिश करिए। चंद चंद्रमा के अतिरिक्त चांदी का छल्ला, ब्रेसलेट, चांदी का चेन, ये सब भी धारण आप कर सकते हैं। हमेशा लोगों को पानी पिलाते रहिए या कुछ ऐसी व्यवस्था करिए जिससे लोगों की प्यास बुझ सके, तो भी ये साइन प्रोमिनेंट हो जाता है। शिव जी की किसी भी तरह से की गई आराधना से भी चंद्र की स्थिति अच्छी होती है तो मन शांत, सुखमय, आनंदमय रहता है और मन की इच्छाएं, मनोकामनाएं भी पूर्ण होती है। तो पहले हम देख सकते हैं साफ रूप से कि कोई भाग्य रेखा जागृत ही नहीं है 27, 28 के इस तक, फिर जागृत होना शुरू हो रही है और अब तकरीबन 49 एंड 50 के एज के बाद से तो और आपकी जो लक लाइन से, मेजर लाइन से वो सब और अच्छी हो रही है और अच्छी हो सकती है अगर इस पर तुरंत काम किया गया तो। तो यह थी सबसे महत्वपूर्ण बात है आपके हाथ के विषय में। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।